सलमान की भांजी करने जा रही है बॉलिवुड में एंट्री बॉलिवुड में स्टार किड्स की लॉंचिंग काफी चर्चा में है हाल ही में करन जोहर ने संजे कपूर की बेटी शनाय कपूर को लॉंच करने की घोशना की ऐसे में बॉलिवुड के खान परिवार के स्टार किट्स कैसे पीछे रह सकते हैं खबरे हैं कि सूपर स्टार सलमान खान की भांजी अलीजे अगनी होत्री भी फिल्मों में डेब्यू करने जा रही है यूँ तो सलमान खान ने बॉलिवुड में कई अक्ट्रस को लॉंच किया है लेकिन खुद अपनी ही भांजी को अभी तक परदे पर नहीं लेकर आए लेकिन अब रिपोर्ट्स की माने तो अलीजे को बॉलिवुड डायरेक्टर सूरद भरजात्या लॉंच करेंगी सूरज के बेटे अब नीश भरजात्या जल्द ही रॉंच कॉम फिल्म शुरू करने जा रहे हैं जिसमें अलीजे को लीड डोल में कास्ट करने की चर्चा है सिर्फ अलीजे ही नहीं खबर ये भी है कि इस फिल्म के जरिये धरमेंदर के पोते और सनी देओल के बेटे राजवीर देओल भी फिल्मी दुनिया में कदम रखेंगे सनी दियोल के बेटे रादवीर दियोल लंबे समय से अपने सिनिमा जगत में एंट्री लेने की तैयारी में जुटे होए हैं अब नीश की फिल्म ये जवानी है दिवानी के जौनर की होगी जिसमें लीड आक्टर्स प्यार के तलाश में घूनते दिखाई देंगे जानकारी के लिए बता दे की पहले अब नीश की फिल्म में जावेद जाफरी के बेटे मिजान जाफरी दिखाई देंगे लेकिन सूत्रों के मताबिक अब राश्री बैनर ने सनी के बेटे को साइन किया है वहीं सल्मान की भांजी अलीजे अभी 20 साल की है और सोशल मीडिया पर काफी पॉपिलर है लेकिन अभी तक उन्होंने अपने इंस्ट्रग्राम अकाउंट को पब्लिक नहीं किया है सल्मान की बहन अलवीरा खान और रतुल अग्मी होतरी अपने सोशल मीडिया पर बेटी की तस्वीरे खूप शेयर करते रहते है अलीजे बेहत खुपसूरत है इतना ही नहीं उन्होंने बॉलिवूट में दिवगंद मशूर कोरिग्राफर सरोज खान से इंडियन जान्स भी सीखा हुआ है तो दोस्तों ये खबर जान कर आपका क्या कहना है अपनी राय हमें कॉमेंस में जरूर दे और ऐसी और भी बॉलिवूट की खबरे जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए